हेलो एवरीवन, गुरु घासीदास विश्वविद्यालय द्वारा डिटेल्ड मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। इस वीडियो में जानकारी दी गई है मार्क्स रैंक वालों का सिलेक्शन होगा, आपके सिलेक्शन के कितने चांसेस हैं, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। यह आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। इसमें स्टेप बाय स्टेप जानेंगे आपके सिलेक्शन के चांसेस कितने हैं। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स एंड इंस्टा में मैसेजेस मिले हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ के लिए। सभी सब्जेक्ट की एक्सपेक्टेड कट ऑफ calculate करने में टाइम लगेगा, पर इस वीडियो में जो जानकारी दी गई है उससे आप खुद से पता कर सकते हो आपके सिलेक्शन होने के कितने चांसेस है। आपके सिलेक्शन के चांसेस कितने हैं वो पता करने के लिए आपको तीन चीज पता होना चाहिए। पहला है ओवरऑल मेरिट लिस्ट आपको पता होनी चाहिए। सेकंड, टोटल सीट कितने हैं आपके कोर्स में वो पता होना चाहिए। थर्ड, कैटेगरी सीट कितनी है इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। ओवरऑल मेरिट लिस्ट GGU की ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगी, कैसे चेक करना है उसको मैं आगे बताऊंगा। टोटल सीट एडमिशन ब्राउचर से मिल जाएगी, कैसे चेक करना है उसको भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और ये टोटल सीट और कैटेगरी सीट कितने हैं इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, उस वीडियो को भी आप चेक कर सकते हो। कैटेगरी सीट कितनी है सभी कोर्सेज में, कैसे कैलकुलेट करना है उसको मैं इस वीडियो में आगे बताऊंगा। तो ये तीन चीज़ आपको पता होनी चाहिए आपके सिलेक्शन के कितने चांसेस है इसको पता करने के लिए। पहले देखते हैं ओवरऑल मेरिट लिस्ट कैसे चेक करेंगे। ओवरऑल मेरिट लिस्ट आप गुरु घासीदास विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट से चेक कर सकते हो कि ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक है ggu.ac.in। इसके पहले जो मेरिट लिस्ट जारी किया गया था उसमें कैटेगरी मेंशन नहीं था। 10 अक्टूबर को जो न्यू डिटेल मेरिट लिस्ट जारी किया गया है उसमें कैटेगरी को भी मेंशन किया गया है। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे ई नोटिस बोर्ड मिलेगा, यहाँ पे व्यू ऑल पे क्लिक करना है। न्यू पेज ओपन होगा यूनिवर्सिटी नोटिस बोर्ड। यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पे आपको मिलेगा result of VET 2021, result of VRET 2021। UG PG के लिए आपको VET result check करना है और PhD के लिए VRET result check करना है। यहाँ पे रेड आइकॉन आपको मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जब क्लिक करोगे तो न्यू पेज ओपन होगा जिसमें सभी कोर्सेज की लिंक दी रहेगी। आपको जिस कोर्स की डिटेल मेरिट लिस्ट आई उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे BCom honours है, इस पर क्लिक करोगे तो BCom honours की डिटेल्स मेरिट लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पे name, roll number, category, PWD candidate है तो यहाँ पे मेंशन रहेगा एंड मार्क्स। पिछले वाले जो मेरिट लिस्ट जारी किया गया था उसमें कैटेगरी मेंशन नहीं था, इसमें ये कैटेगरी और PWD category ये दो न्यू सेक्शन यहाँ पे ऐड किया गया है। इस प्रकार यहाँ से आप अपने कोर्स की डिटेल मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हो। नेक्स्ट सेकंड पता करना है आपके कोर्स में टोटल कितने सीट हैं, इसकी जानकारी आपको एडमिशन ब्राउचर से मिल जाएगी। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, वहाँ से आप डायरेक्ट इस PDF file को डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे कोर्स और टोटल कितनी सीट है उसकी जानकारी दी गई है। यहाँ पे आपको सभी कोर्सेज UG, PG, PhD की टोटल सीट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। थर्ड है category seat, category reservation percentage, आपको यह पता है तो आप वीडियो को फॉरवर्ड कर सकते हो। GGU में सेंट्रल गवर्नमेंट का रिजर्वेशन की पॉलिसी फॉलो होती है उसके according OBC non creamy layer के लिए 27%, SC 15%, ST 7.5%, EWS 10% and PWD candidate के लिए 5% रिजर्वेशन रहता है। कैटेगरी वाइज सीट अलॉटमेंट, यहाँ पे टोटल सीट दिया हुआ है और यहाँ पे कैटेगरी सीट मेंशन है। ये जो कैलकुलेशन किया गया है इसको मैंने इस परसेंटेज के बेस पे किया है। हो सकता है ऑफिशियल जो डाटा हो उसमें एक दो सीट कम ज़्यादा हो सकता है और ये सीट टेंटेटिव है। पीएच कैंडिडेट के एडमिशन पर वेरी हो सकता है, पर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बस एक दो सीट का फर्क पड़ेगा। यहाँ से आप अपने सब्जेक्ट की टोटल सीट के अकॉर्डिंग कैटेगरी वाइज सीट कितनी है चेक कर सकते हो। सपोज आपके कोर्स में टोटल 75 सीट है तो उस केस में ओपन कैटेगरी में 32, OBC 20, SC 11, ST 5, EWS 7। अब यहाँ पे बहुत लोगों को डाउट है ये ओपन सीट क्या है। ओपन सीट का मतलब है इस सीट में सभी कैटेगरी के कैंडिडेट आ सकते हैं। अब यहाँ पे 32 ओपन सीट है, मतलब टॉप के जितने भी 32 कैंडिडेट होंगे चाहे वो किसी भी कैटेगरी को हो, इस ओपन कैटेगरी सीट में आएंगे। इस प्रकार यहाँ से आप अपने कोर्स की टोटल सीट के अकॉर्डिंग कैटेगरी वाइज सीट कितनी है वो यहाँ से आप चेक कर सकते हो। नेक्स्ट एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाऊंगा कि कैसे कैलकुलेट करना है, कितने रैंक वाले को सीट मिल पाएगा, आपके सीट मिलने की पॉसिबिलिटी क्या है। यहाँ पे एग्जाम्पल में लेके चल रहे हैं MSc in physics. MSc physics में टोटल 60 सीट है, ये हमको एडमिशन ब्राउचर से पता चल जाएगा। कैटेगरी वाइज सीट कितनी है वो हमको इस टेबल से पता चल जाएगी। MSc physics में टोटल 60 सीट है तो टोटल 60 सीट, उस केस में ओपन कैटेगरी में 25, OBC में 16, SC में 9, ST 4 and EWS में 6 सीट होगी। यह MSc physics की डिटेल मेरिट लिस्ट है, इसमें टोटल 60 सीट है तो उसके अकॉर्डिंग ओपन कैटेगरी में 25 सीट होगा। अब इस मेरिट लिस्ट में टॉप के 25 रैंक तक जितने कैंडिडेट आएंगे वो पूरे ओपन कैटेगरी में चले जाएंगे, चाहे उनका कैटेगरी कुछ भी हो, ST, SC, OBC, general कुछ भी कैटेगरी का हो, टॉप 25 जो कैंडिडेट आएंगे वो ओपन कैटेगरी में चले जाएंगे। अब नेक्स्ट इसमें है OBC में 16 सीट है, यहाँ 25 रैंक वाले तक पूरे ओपन सीट में चले गए। 25 के नीचे टॉप 16 में जितने OBC candidate होंगे सबका सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ पे मैं PWD को कंसीडर नहीं कर रहा हूँ, PWD candidate को कंसीडर करेंगे तो 5% PWD candidate आएगा, उस केस में एक दो सीट आगे पीछे हो सकता है। मैं यहाँ पे PWD को कंसीडर नहीं कर रहा हूँ। तो रैंक 25 के बाद जितने 16 OBC candidate होंगे उनके सिलेक्शन के चांसेस है। यहाँ से आप अपना कैटेगरी काउंट कर सकते हो, 1 2 3 जितने OBC हैं 16 तक यहाँ पे आ जाएंगे।
उसी प्रकार EWS category में देखना है तो यहाँ पे 6 सीट है। तो यहाँ पे 25 रैंक के बाद जितने EWS top 6 में रहेंगे उन सबका सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ से आप चेक कर सकते हो। उसी प्रकार SC category, ST category का भी काउंट किया जा सकता है। इस प्रकार आप अपने कैटेगरी में कितने कैंडिडेट हैं, आपका कितना सीरियल नंबर पे है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी चेक कर सकते हो। आप अपने सिलेक्शन के चांसेस लगभग 80-90% तक कंफर्म कर सकते हो। मैं पूरा 100% इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मैंने PWD candidate को कंसीडर नहीं किया है और जो इक्वल मार्क वाले कैंडिडेट हैं उनका एग्जैक्ट रैंक हमको यहाँ पे पता नहीं है। इस केस में एक दो सीट ऊपर नीचे हो सकता है, बट इसमें एक नियम है, यदि रिटर्न एग्जाम में इक्वल मार्क्स आते हैं उस केस में प्रीवियस एकेडमिक रिकॉर्ड देखा जाएगा। यदि पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई किए हो और दो कैंडिडेट का इक्वल मार्क आता है उनका UG का परसेंटेज देखा जाएगा, जिनका ज़्यादा परसेंट है उनको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। इस प्रकार से। इस प्रकार आपको यदि यह तीन चीज़ पता है, overall merit list, total seat and category wise seat कितनी है, तो आप अपने चांसेस पता कर सकते हो आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग। I hope मैं समझा पाया हूँगा कि कैसे हम सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी चेक कर सकते हैं। I wish जितने लोग यह वीडियो देख रहे हैं आप सभी का सिलेक्शन हो। आप लोग अगर यह वीडियो देख रहे हो और आपके सिलेक्शन के चांसेस है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। GGU से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो आपको इस चैनल में मिल जाएगी, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, आप वहां से चेक कर सकते हो।
कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए। डॉक्यूमेंट अपलोड करने की लास्ट डेट है 10 अक्टूबर। आपको 10 अक्टूबर तक या उसके पहले डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। आपके नंबर कितने भी हो आप डॉक्यूमेंट अपलोड जरूर कीजिए। यदि आपका चांसेस रहा तो आपका सिलेक्शन होगा। Regularly check your email and GGU website. आपका जो रजिस्टर्ड ईमेल है उसको आप लोग रेगुलरली चेक करते रहें। GGU की वेबसाइट को रेगुलरली चेक करते रहें। यदि एडमिशन से रिलेटेड कुछ भी अपडेट आता है तो उसकी जानकारी आपको दी जाएगी। आपके ईमेल में ही आपको मेल आएगा GGU से, आपका सिलेक्शन होगा तो आप अपने मेल को चेक करते रहें। यदि आपने किसी दूसरे का ईमेल दिया है तो उनको आप बोल के रखे रहें कि कुछ भी इन्फॉर्मेशन आता है तो आपको बताएं। इस चैनल में आपको GGU में सभी कोर्सेज में कितने सीट हैं, सभी कोर्सेज की फीस क्या है, डॉक्यूमेंट अपलोड कैसे करना है, एडमिशन की गाइडलाइंस क्या है, इसकी पूरी जानकारी इस चैनल पे मिल जाएगी। I hope यह वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा।
Thank you for watching this video. Please subscribe and share.